चलिए अब इस टॉपिक में हम देखते हैं कि जो ग्रेचुटी का हमने टॉपिक क्लियर किया था उसका एक न्यूमेरिकल ले लेंगे। मैंने इलस्ट्रेशन फाइव उठाया है, मैं पहले इसको पढ़ रही हूँ। मिस्टर एक्स रिटायर हुए हैं टेंथ अप्रैल को, ठीक है, 2019 को, after serving for thirty years seven months, तीस साल सात महीने जॉब करने के बाद। He was getting a salary of rupees fifteen thousand per month, पंद्रह हज़ार महीना वो सैलरी ले रहे थे फ्रॉम एक एक दो हज़ार अठारह से। देखो ध्यान रखना, दस अप्रैल को उन्नीस सौ को रिटायर हुए हैं, एक एक अठारह से लेकर इकतीस बारह अठारह तक, एटीन तक, राइट, वो सैलरी ले रहे थे पंद्रह हज़ार पर मंथ की, और उसके बाद उन्होंने पंद्रह हज़ार छः सौ पर मंथ सैलरी लेना स्टार्ट कर दिया। मतलब एक ही पर्सन से जब वो जॉब कर रहे थे तो एक जनवरी 2018 से इकतीस दिसंबर 2018 तक तो उनकी सैलरी पंद्रह हज़ार पर मंथ थी, और फिर एक एक उन्नीस से उनकी सैलरी जो हो गई पंद्रह हज़ार छः सौ, और दस अप्रैल उन्नीस को वो रिटायर ही हो गए, ठीक है। He received D A at the rate of thirty three thousand per month forming part of salary for computation of retirement benefits. जब ये लाइन लिखी हुई आ जाए ना डीए के साथ कि forming part of salary, salary का पार्ट माना जाएगा कंप्यूटेशन Retirement बेनिफिट्स के लिए, तो याद रखना डीए का यहाँ पर इसका मतलब यही है कि DA is given under the terms of employment. मैंने एक बार डिस्कस किया है ना, और बल्कि कई बार आ चुका है, एचआरए में भी हमने डिस्कस किया था कि जो डीए होता है वो दो तरीके से दिया जाता है, एक तो सेवा की शर्तों के हिसाब से और एक सेवा की शर्तों के अंतर्गत नहीं दिया जाता। दिया जाता है बट सेवा की शर्तों में नहीं आता वो, ठीक है। जब आप ग्रॉस सैलरी काउंट करते हो तब डीए तो आपने ऐड करना ही करना है, लेकिन जब आप कुछ चीज़ों को कैलकुलेशन करोगे ना तो उसमें डीए ऐड करके सैलरी से कुछ ना कुछ आपको निकालना होता है, तो वो डीए ऐड करना है या नहीं करना है, ये सवाल तभी सॉल्व होगा जब हमें ये पता लगेगा कि डीए सेवा की शर्तों के हिसाब से है या नहीं है। जैसे अगर एचआरए की मैं बात करूँ तो एचआरए में डीए तभी जुड़ेगा, एचआरए में एक बेसिक सैलरी का सीन आता है ना, basic salary plus H DA plus में कमीशन, तो वहाँ पर डीए लिखा होता है कि सेवा की शर्तों के अनुसार ही होना चाहिए। तो एचआरए कैलकुलेट करने के लिए जो सैलरी काउंट करोगे उसमें डीए तभी जुड़ेगा जब सेवा की शर्तों के अनुसार होगा। बात समझ में आई? तो यहाँ पर जब उसने कह दिया ना कि सैलरी का पार्ट है for computation of retirement benefit, तो समझ लीजिए कि सेवा की शर्तों के अनुसार ही है, ठीक है। तो तीन हज़ार पर मंथ डीए उसको मिल रहा है and two percent commission on sale achieve by, और उसको दो परसेंट कमीशन भी मिल रही है जो उसने सेल की है। टर्नओवर यानी सेल अचीव्ड बाय हिम, उसने जो सेल की है पिछले दस महीनों में preceding the month in which he retire, retire होने से होने वाले महीने से एकदम पहले के दस महीनों में उसके द्वारा अर्न की गई जो सेल थी वो चौबीस लाख थी, और उसके ऊपर उसको दो परसेंट कमीशन भी मिला था, राइट, यानी कि अड़तालीस सौ के हिसाब, अड़तालीस सौ रुपये बन जाएगा उसका।
अड़तालीस हज़ार बन जाएगा। अभी देखते हैं, इसको मैं बाद में कैलकुलेट करके अच्छे से बताऊंगी। He received a gratuity of rupees इतना, ग्रेचुटी उसको इतनी मिली है। Compute the exempted amount of gratuity. आपको ग्रेचुटी का एग्जेम्प्टेड अमाउंट निकालना है और ये बता रहा है कि he is not covered under the payment of gratuity act, और वो पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट में नहीं आता है। तो अगर हम, हमें ये क्लियर कर दिया गया है कि ग्रेचुटी एक्ट में नहीं आता है, तो ग्रेचुटी एक्ट में जो नहीं आता है उसके लिए क्या-क्या चीज़ें थी, उसके लिए वही तीन पॉइंट कि एच आर ए कितना मिला है, और सॉरी ग्रेचुटी कितनी मिली। तो हम क्या करेंगे, मैं आपको डायरेक्टली यहाँ सबसे पहले मैंने यहाँ एक क्वेश्चन सॉल्व किया है, मैं अपनी सॉल्यूशन आपको दिखाती हूँ। देखिए रिटायर कब हम, हम हुए, टेंथ फोर्थ दो हज़ार उन्नीस को, ठीक है। सर्विस कितने साल की होगी, तीस साल सात महीने, लेकिन क्योंकि पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट नहीं आता ना, इसलिए हम सात महीने छोड़ देंगे और सिर्फ तीस साल लेंगे, राइट। अगर हम पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट में आते तो मैं इकतीस साल लेती, क्योंकि मैं सात महीने को एक साल मान लेती। अब आप सैलरी देखिए, एक एक अठारह से इकतीस बारह अठारह तक उसकी सैलरी थी पंद्रह हज़ार पर मंथ। उसके अलावा एक एक उन्नीस से दस चार उन्नीस तक उसकी सैलरी है पंद्रह हज़ार छः सौ। इसको छः मानना, ये मैं पहले पंद्रह हज़ार गलती से लिख चुकी थी, मैंने इसको सिक्स किया हुआ है, ठीक है। मुझे एवरेज सैलरी लेनी है ना पिछले दस महीने की। मैं रिटायर हुई दस चार दो हज़ार उन्नीस को, तो अप्रैल का महीना मैं छोड़ दूँ, अप्रैल से पहले मार्च, मार्च से पिछ मार्च और फिर फरवरी, फिर जनवरी, फिर दिसंबर से करते करते दस महीने ले लो। दस महीने कैसे कैलकुलेट करेंगे देखो, अगर मैं यहाँ से पीछे स्टार्ट करती हूँ तो मार्च, फरवरी, जनवरी ले लिए। आ, ये पंद्रह हज़ार छः सौ को तीन से मल्टीप्लाई क्यों किया, क्योंकि मेरी जो सैलरी है वो एक एक उन्नीस से पंद्रह हज़ार छः सौ हो गई है, और एक एक उन्नीस से दस चार दो हज़ार उन्नीस तक मेरी पंद्रह हज़ार छः सौ थी ना, और चौथा महीना तो मैंने लेना ही नहीं क्योंकि अप्रैल मैंने छोड़ देना है। तो जनवरी, फरवरी, मार्च की तीन महीने की सैलरी पंद्रह हज़ार छः सौ के हिसाब से हो गई छियालीस हज़ार आठ सौ। बाकी के रह गए सात महीने। पिछ अगले जो पिछले सात महीने हैं, क्योंकि मुझे टोटल दस महीने लेने हैं, ठीक है ना, सात और तीन दस, तो पिछले सात महीने जो हैं और वो पंद्रह हज़ार थे। उसने क्लियरली बोला है कि पंद्रह हज़ार छः सौ तो थी मेरी उन्नीस से स्टार्ट करके, और अठारह में मेरी थी पंद्रह हज़ार, और उससे पहले की मुझे ज़रूरत ही नहीं है पता लगाने की। तो उससे पिछले जो सात महीने थे वो ऑटोमेटिकली पंद्रह हज़ार में आ गए। पंद्रह हज़ार को मैंने दस सात से मल्टीप्लाई किया, ये आ गया है एक लाख पाँच हज़ार, और फिर मैंने उसके ऊपर उसको दोनों को टोटल कर दिया, एक लाख इक्यावन हज़ार आठ सौ आ गई। ये दस महीने की मेरी सैलरी है, मेरे को एवरेज लेनी है तो मैं इसको दस से डिवाइड कर दूंगी, ये मेरे पंद्रह हज़ार एक सौ अस्सी एवरेज सैलरी आ गई, ठीक है। अब आ जाइए आगे, अब मेरे पास डीए क्या है, under the terms of employment है ना, तीन तीन हज़ार पर मंथ। तो अब कमीशन कितना है, चौबीस लाख उसकी टर्नओवर थी, उसका दो परसेंट, ये तो पूरे साल का हो गया।
चौबीस हज़ार चौबीस लाख, एक सेकेंड, चौबीस लाख हमारे को, मैं आपको क्लियरली वहाँ पे फिर से ले जा रही हूँ। अब आ जाइए टर्नओवर उसके द्वारा पिछले दस महीनों का टर्नओवर चौबीस लाख है। ठीक है, मुझे सिर्फ़ पिछले दस महीने का टर्नओवर का मतलब उसको, उसका एवरेज कमीशन चाहिए। मैं क्या करूँगी? मैं करूँगी चौबीस लाख जो है, चौबीस लाख दस महीने का है ना? ठीक है, उसका मैं क्या करूँगी, दो परसेंट पहले निकालूँगी, अड़तालीस हज़ार आ गया, दस महीने का अड़तालीस हज़ार आ गया ना, एवरेज कितना आ गया, अड़तालीस सौ आ गया। याद रखिएगा, मुझे टोटल कमीशन नहीं चाहिए, मुझे एवरेज कमीशन चाहिए, क्योंकि देखो जैसे मैंने यहाँ एवरेज सैलरी ली है, ऐसे एवरेज बेसिक सैलरी है, टोटल सैलरी टोटल नहीं है। अभी इसमें मैं कमीशन भी ऐड करूँगी और मैं क्या ऐड करूँगी, डीए भी ऐड करूँगी। तो बेसिक सैलरी मेरी हो गई पंद्रह हज़ार एक सौ अस्सी एवरेज, अड़तालीस हज़ार मेरा दस महीने का एवरेज कमीशन है, मुझे सॉरी अड़तालीस हज़ार दस महीने का टोटल कमीशन है, मुझे दस महीने का एवरेज चाहिए तो मेरा अड़तालीस सौ हो गया, और तीन हज़ार पर मंथ डीए मुझे वो बता ही रहा है। तो अब देखिए सैलरी यहाँ पे क्या मानी जाएगी, एवरेज। अब यहाँ आ गया एवरेज मंथली सैलरी, यहाँ मैंने क्लियरली लिखा था एवरेज बेसिक सैलरी, ठीक है। तो average monthly salary is equal to basic salary यानी पंद्रह हज़ार एक सौ अस्सी प्लस डी ए। मैं if word सिर्फ आपके समझाने के लिए लगा रही हूँ, अदरवाइज आपने लगाने की ज़रूरत नहीं है। इफ़ का मतलब है under the terms of employment, तो under the terms of employment होगा तो डीए ऐड होगा, वरना नहीं होगा। तो तीन हज़ार ये दे रखा है और कमीशन मैंने अड़तालीस सौ निकाला है, ये मेरी हो गई बाईस हज़ार नौ सौ दो नौ सौ अस्सी। यहाँ तक क्लियर होगी बात। अब चलते हैं हम अपने फॉर्मूले पे। ग्रेचुटी कितनी मिली है मुझे, चार लाख अड़सठ हज़ार, ये मैंने लिख दी। उसके अलावा फिर जो है कहाँ आ गए, हाँ हमारी जो कंडीशन कितनी है, बीस लाख तक एग्जाम्प्ट होती है, ठीक है। फिर तीसरा क्या था, आपकी लास्ट टेन मंथ्स की एवरेज सैलरी को नंबर ऑफ ईयर्स से मल्टीप्लाई करके पंद्रह दिन की यानी कि आधे महीने की एवरेज सैलरी लूँगी, ठीक है। फिर बता रही हूँ, लास्ट दस महीने की एवरेज सैलरी जिसमें बेसिक सैलरी, कमीशन, बोनस तीनों, सॉरी कमीशन और डीए होगा। फिर नंबर ऑफ ईयर्स छः महीने से ऊपर है तो छोड़, मतलब पार्ट ऑफ द मंथ को छोड़ना ही है। नाउ इसमें क्या कह रहा है कि फिफ्टीन और बाई थर्टी, ये ट्वेंटी सिक्स नहीं है बेटा, जो पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट में आते हैं उसके लिए पंद्रह बाई छब्बीस करूँगी, यहाँ मैं पंद्रह बाई तीस करूँगी। ये मेरा आ गया तीन लाख चालीस हज़ार सात सौ। इसको दूसरे तरीके से भी कर सकते हो, कैसे, आप क्या करो, बाईस हज़ार नौ सौ अस्सी को क्या करो, पंद्रह बाई तीस पहले कर लो। ये देखो बाईस हज़ार नौ सौ अस्सी को पंद्रह बाई तीस पहले भी कर सकते हो, बाद में तीस से मल्टीप्लाई कर सकते हो। एक ही बात है, मैंने आपको दोनों तरीके समझा दिया, आंसर सेम ही आएगा। अब तीनों अमाउंट में एक ये फिर दो बीस लाख और फिर ये वाला, इन तीनों में सबसे कम अमाउंट कौन सा है? इनमें सबसे कम अमाउंट है तीन लाख चौवालीस हज़ार सात सौ। तो जो कम अमाउंट होता है वो एग्जेम्प्ट होता है। और टैक्सेबल क्या होगा? मुझे मुझे मिली कितनी है? चार लाख अड़सठ हज़ार। एग्जाम्प्ट कितना है? तीन चौवालीस सात सौ। माइनस करके जो बनेगा ना मेरा, वो बनेगा एक लाख तेईस हज़ार तीन सौ। ये मेरी टैक्सेबल है। मैं सोल्यूशन पे आ जाती हूँ। यही मेरा सोल्यूशन था ना, बाईस हज़ार नौ सौ अस्सी निकाला था। फिर उसके बाद ये मेरे को ग्रेचुटी मिली, ये मेरा एग्जाम्प्टेड, ये मेरा अमाउंट वही जो मैंने कैलकुलेट किया था, बीस लाख मेरी मैक्सिमम लिमिट है। तो लीस्ट अमाउंट है तीन चौवालीस सात सौ, ये मेरा एग्जाम्प्टेड है। मुझे क्वेश्चन में एग्जाम्प्टेड अमाउंट ही पूछा गया है, एग्जाम्प्टेड अमाउंट ऑफ ग्रेचुटी बताइए, तो बता दी मैंने। और अगर कोई पूछे टैक्सेबल अमाउंट बताइए ग्रेचुटी का, तो मैं क्या करूँगी कि ग्रेचुटी मिली कितनी, इतनी, एग्जाम्प्टेड कितनी है इतनी, माइनस करके जो मेरी आ गई थी वो मैंने आपको अपने कैलकुलेशन में बताई दी थी, ठीक है। तो ये था मेरा एक सॉल्यूशन किस चीज़ का, ग्रेचुटी का। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, that is treatment of pension. अब ये Pension क्या चीज़ है? Pension जब भी कोई एम्प्लॉई रिटायर होता है, रिटायर होने के बाद उसको एक मंथली अमाउंट मिलता है, जिसे आप Pension कह सकते हो। और ये चाहे कोई एम्प्लॉय गवर्नमेंट का हो या प्राइवेट हो, एम्प्लॉय चाहे किसी भी पोस्ट पे हो, छोटा हो बड़ा हो, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। वो तो डिपेंड करता है कि आप जहाँ पे नौकरी कर रहे हैं क्या वहाँ पर Pension की पॉलिसी लागू होती है। अगर होगी तो आपको Pension मिलेगी, नहीं होगी तो नहीं मिलेगी, ठीक है। अब Pension के लिए मैं आपको एक बार नेक्स्ट पेज पे ले जाऊंगी क्योंकि डायग्राम से ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। Pension हमारी दो टाइप की होती है, एक हम अनकम्यूटेड बोलते हैं और एक बोलते हैं कम्यूटेड। अनकम्यूट का मतलब होता है मैंने इकट्ठी नहीं ली, मैं मंथली ले रही हूँ, लिखा हुआ है ना मंथली Pension, ठीक है। और एक होता है जब मैं इसको इकट्ठी रूप में ले लेती हूँ। अभी कई बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि मैडम Pension तो मंथली ही बोल रहे हो, फिर इकट्ठी कैसे है? आ, नहीं, ऐसा नहीं है कि हमेशा ही आपको मंथली मिले। कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर हमें अचानक कुछ पैसों की ज़रूरत आन पड़ी है और अगर हमारी पॉलिसी हमें अलाउ करती है तो हम Pension का कुछ पार्ट कम्यूट करवा लेते हैं। उससे क्या होगा कि हम कुछ सालों की Pension जो है, कुछ ईयर्स की Pension जो है वो इकट्ठी ले लेते हैं और बाकी की Pension वो मंथली लेते रहते हैं। उससे आपका क्या होता है कि थोड़ा ज़रूरत जो भी है आपकी वो कंप्लीट हो जाती है। तो लमसम अमाउंट भी आपको मिल सकता है बच्चों, और मंथली तो मिलता ही है। तो जब अगर मंथली मिलता है ना तो वो सभी एम्प्लॉयज़ के लिए टैक्सेबल है, उसमें कोई गवर्नमेंट नॉन गवर्नमेंट में डिफरेंस नहीं है, ठीक है? लेकिन अगर आप Pension कम्यूट करवा लेते हैं तो फिर हम एम्प्लॉयज़ को दो कैटेगरी में बांटेंगे, गवर्नमेंट एम्प्लॉय और नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय। Pension के लिए गवर्नमेंट एम्प्लॉय कौन कौन से हैं उसके लिए मैं आपको एक मिनट के लिए फिर से उसी पेज पे ले जाऊंगी जो हमने फर्स्ट नंबर पे किया था। ये टेबल आपको ध्यान में होगी। ये टेबल मैंने इसीलिए आपको बोली थी कि इसको ध्यान से याद कीजिएगा और इसको याद करने की ट्रिक भी मैंने आपको बताई थी पिछले वीडियो में। तो इसमें अब आप देखो, हमने ग्रेचुटी की, ग्रेचुटी के लिए हमारे पास गवर्नमेंट एम्प्लॉय सिर्फ दो ही टाइप के हैं, सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट के और लोकल अथॉरिटी के। लेकिन जब मैं Pension पे आती हूँ तो देखो गवर्नमेंट एम्प्लॉय तीन कैटेगरी में, तीन के तरह के हो गए कि सेंट्रल स्टेट तो हैं ही हैं, लोकल अथॉरिटी के भी हैं, स्टैट्यूटरी कॉरपोरेशन के भी हो गए। जबकि स्टैट्यूटरी कॉरपोरेशन के एम्प्लॉयज़ ग्रेचुटी के केस में नॉन गवर्नमेंट माने जाते हैं, लेकिन Pension के केस में वो गवर्नमेंट माने जाते हैं। इसीलिए मैंने आपको बोला था कि इस टेबल को उसी ट्रिक के हिसाब से याद कर लीजिएगा ताकि आपको दिक्कत ना आए, ठीक है। वापस चलते हैं उसी पॉइंट पे। तो अब आपके लिए गवर्नमेंट नॉन गवर्नमेंट को क्लियर करना आसान हो जाएगा कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय में कौन-कौन आते हैं, सेंट्रल के, स्टेट के, लोकल अथॉरिटी के और स्टैट्यूटरी कॉरपोरेशन के, Pension के पॉइंट ऑफ व्यू से कह रही हूँ। तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय जितने भी हैं उनको जितना भी Pension का लमसम अमाउंट मिलता है वो बेटा टैक्सेबल नहीं है। याद रखिएगा, अगर मंथली अमाउंट मिलता है वो सबके लिए टैक्सेबल है, वो चाहे गवर्नमेंट हो या नॉन गवर्नमेंट हो। लेकिन अगर आप Pension को कम्यूट करवा लेते हैं तो वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए एग्जेम्प्ट होगा। अब आ जाते हैं नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय पे। नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय में आपको याद हो लास्ट में एक, एक ही कैटेगरी बची थी, वो अदर एम्प्लॉयज़ वाली। अब इसके लिए हमें को फिर से दो कैटेगरी बनानी पड़ेगी। नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ में दो कंडीशन है एक तरह से। अब एम्प्लॉय तो वही है अदर वाले, कंडीशन ये है कि वो एम्प्लॉय क्या ग्रेचुटी भी ले रहा है या वो ग्रेचुटी नहीं ले रहा है, ठीक है। याद रखिए ये दोनों पॉइंट सिर्फ तब देखना है जब पर्सन नॉन, नॉन गवर्नमेंट हो। तो ग्रेचुटी ले रहा हो तो याद रखिएगा ये क्या करना है, आप अपनी Pension, मान लीजिए मुझे 2000 पर मंथ Pension मिलती है, अगर उस Pension, एक मैं मान रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, अगर मैं ये मान लूँ कि मैं दो हज़ार रुपये पर मंथ जो Pension मिलती है मैं सारी की सारी कम्यूट करवा लेती हूँ। थोड़ी देर पहले मैंने आपको बोला था कि हमें कुछ अमाउंट कम्यूट करवाऊंगी, कुछ पर्श, कुछ Pension कम्यूट करवाऊंगी, जैसे दो हज़ार रुपये में से एक हज़ार पर मंथ वाली कम्यूट करवा लूँगी, बाकी के सालों में मुझे वो एक हज़ार पर मंथ Pension मिलती रहेगी। लेकिन एक्चुअली ऑब्वियसली होता वही है, आप सारी की सारी Pension रेयरली कम्यूट करवाते हैं, ज़्यादातर कुछ पोर्शन ही कम्यूट करवाया जाता है।
वापस आ जाते हैं। हम ये मान लें कि अगर मैं सारी Pension कम्यूट करवा लूँ तो उस Pension का जो वन थर्ड बनेगा, मान लीजिए मैं दो हज़ार रुपये पर मंथ की Pension को कम्यूट करवा के मुझे मेरे हाथ में दस लाख रुपए आते हैं, तो दस लाख का वन थर्ड बनता है तैंतीस हज़ार तीन सौ समथिंग, ठीक है, दस लाख तैंतीस हज़ार नहीं सॉरी तीन लाख समथिंग जो भी आएगा, तैंतीस तीन लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ समथिंग आएगा, वो मेरी एग्जेम्प्ट हो जाएगी, बाकी की टैक्सेबल हो जाएगी। और अगर मुझे ग्रेचुटी नहीं मिल रही है, अगर मुझे ग्रेचुटी नहीं मिल रही है तो मैं उस दस लाख का फिफ्टी परसेंट यानी कि पाँच लाख रुपए एग्जाम्प्ट हो जाएगा। याद रखिएगा, अगर आपको ग्रेचुटी मिल रही है तो टोटल Pension जो कम्यूटेड Pension है, टोटल टोटल कम्यूटेड Pension का सिर्फ वन थर्ड एग्जाम हो एग्जेम्प्ट होगा। और अगर आपको ग्रेचुटी नहीं मिल रही है तो टोटल Pension का वन हाफ एग्जेम्प्ट हो जाएगा। इसलिए आपको फ़ायदा कहाँ पे है, यहाँ पे है कि अगर इधर आपको ग्रेचुटी नहीं मिल रही है तो आपका आधा एग्जेम्प्ट हो जाएगा, और इधर अगर आपको ग्रेचुटी मिल रही है तो नुकसान ये हो गया कि वन थर्ड ही एग्जेम्प्ट होगी, बाकी टू थर्ड तो टैक्सेबल हो गई। ठीक है, चलिए I I am sure कि ये वाला जो पॉइंट है ना वो थोड़ा अभी कंफ्यूज करेगा, तो ये क्वेश्चन के ज़रिए हम क्लियर कर देंगे। वापस मैं एक बार फिर से आ रही हूँ, पहले मैं थ्योरी क्लियर करवा दूँ। Pension की मैं बात कर रही थी। Pension जो है आपको आफ्टर Retirement पीरियोडिकली मिलती है, मंथली मिलती है, और कुछ बार कई बार इसको लोग कम्यूट भी करवा लेते हैं, ठीक है, फुल्ली भी करवा लेते हैं या पार्टली भी करवा लेते हैं। तो मैंने आपको तो बता ही दिया, फुल्ली करवाओगे तो भी रियल मतलब रीज़न तो वही रहे, रीज़न कुछ भी रहा हो लेकिन प्रोसीजर वही रहेगा, ठीक है। चलिए, अभी Pension ये तो हो गई मंथली वाली और ये हो गई कम्यूट वाली। ये जितनी भी बातें मैंने आपको अभी अभी डिस्कस की हैं ना यहाँ पे, वो सारी इस थ्योरी में लिखी हुई हैं, इसमें कोई भी पॉइंट नया नहीं मिलेगा आपको। ये आपको बता रहा है कि कोई भी एल आई सी वगैरह ये सब वो सब जो भी है ना, वो ये देखो वन थर्ड और टू थर्ड, तो one third and one half, वही जो हम यहाँ डिस्कस कर रहे थे, one third and one half, ठीक है। तो I think आपको ये टेबल से तो क्लियर ज़रूर हो जाएगा। अभी जो भी डाउट्स रह जाएँगे ना वो हम इस क्वेश्चन में क्लियर कर लेते हैं। चलिए जी, इस क्वेश्चन को मैं ध्यान से पढ़ती हूँ। मिस्टर सुरेश है is getting a pension of rupees twelve thousand per month. Suresh जो है बारह हज़ार पर मंथ Pension ले रहा है फ्रॉम ए कंपनी, कंपनी से ले रहा है। थोड़ा आइडिया तो कंपनी से ही हो गया कि यहाँ पर ये जो है नॉन गवर्नमेंट लग रहा है, बाकी अभी देख लेते हैं। बेटा कुछ ना बताए, अगर यहाँ तो वर्ड लिखा होता ना फ्रॉम अ गवर्नमेंट कंपनी या पब्लिक सेक्टर कंपनी, फिर तो क्या था ये गवर्नमेंट है, लेकिन अगर कुछ भी ना लिखे तो समझ लीजिए कि ये नॉन गवर्नमेंट है। During the previous year he got his two third pension commuted. उसने अपने बारह हज़ार में से तो two by third pension commute करा ली। अगर मैं बारह हज़ार का टू थर्ड देखती हूँ तो ये बनता है आठ हज़ार।
आठ हज़ार रुपये Pension उसने कहा मेरी बंद कर दो और उसके बदले में मुझे पैसा इकट्ठा दे दो, और जो बाकी के चार हज़ार पर मंथ है ना वो मेरे को देते रहो पर मंथ, वो मुझे पर मंथ Pension देते रहो जो कि टैक्सेबल होती रहेगी हर साल बारह बारह चौक अड़तालीस अड़तालीस हज़ार करके। लेकिन ये जो आठ हज़ार रुपये पर मंथ है ना ये बंद कर दो बेशक से, मुझे ना आप आठ हज़ार रुपये पर मंथ Pension के बदले में कुछ पैसा इकट्ठा दे दो कम्यूट करके। अब क्लियर हो गई ये बात, ठीक है। और उस पैसे वो कितना पैसा मिला, वो पैसा उसको मिला सात लाख अड़तीस हज़ार रुपये, राइट। तो अब आपको करना है क्या, एग्जेम्प्टेड अमाउंट बताना है क्या कि अगर वो ग्रेचुटी लेता है तो भी और अगर वो ग्रेचुटी नहीं लेता तो भी इस सात लाख अड़तीस हज़ार रुपये में से कितना पैसा एग्जेम्प्टेड होगा और कितना टैक्सेबल होगा। सबसे पहले तो मैं ये देखूंगी कि मैं नॉन गवर्नमेंट हूँ या गवर्नमेंट हूँ। अगर तो मैं ये गवर्नमेंट में होती, एक परसेंट मैं मान के चल रही हूँ, अगर मैं गवर्नमेंट में होती तो ये सात लाख अड़तीस हज़ार पूरा का पूरा मेरे लिए टैक्स फ्री होता, राइट। और रह गए जो बाकी के चार हज़ार, क्योंकि टू थर्ड तो उसने कम्यूट करा ली, जिसके बदले में उसको साढ़े सात लाख अड़तीस हज़ार मिल गए जो टैक्स फ्री हो गए। और जो बाकी के चार हज़ार पर मंथ बचे वो उसको हर साल पर मंथ पर मंथ करके मिलते रहेंगे, साल का अड़तालीस हज़ार मिलेगा, वो पूरा का पूरा टैक्सेबल होगा, चाहे आप गवर्नमेंट भी क्यों नहीं है, ठीक है। लेकिन अब इस केस में कह रहा है कि मैं गवर्नमेंट नहीं हूँ भैया, मैं तो कंपनी में हूँ और कंपनी मेरी प्राइवेट है एक तरह से। तो अभी मैं करूँगी सबसे पहले अगर वो ग्रेचुटी लेता है तो, तो पहला जो आपको काम करना है वो ये करना है कि बारह हज़ार रुपये पर मंथ Pension थी, उसका आपने टू थर्ड कम्यूट करवा लिया। टू थर्ड कम्यूट करवाया तो आपको मिले सात लाख अड़तीस हज़ार। अगर मैं सारी Pension कम्यूट करवा लेती तो मुझे कितना मिलता, ठीक है। तो मैं उसको निकालूंगी पहले वो अमाउंट। तो उसके लिए मैं क्या करूंगी, two third amount, two third is equal to seven thirty eight, one is equal to seven thirty eight गुना यानी multiply by three by two, तो हो गया ना। ये देखो commuted value of two third pension कैसे निकालते हो बच्चों, seven lakh thirty eight thousand multiply by three by two. Three by two कैसे किया मैंने, टू थर्ड Pension के लिए वैल्यू है seven eight thirty eight, one के लिए है तो थ्री बाई टू कर देंगे ना, तो वन का मतलब फुल है वहाँ पे, वहाँ वन का मतलब फुल से है, टू थर्ड वन का ही तो टू थर्ड हुआ ना। हम एक चीज़ को होल मानते हैं ना, जब वन एक नंबर है जिसको होल नंबर मान रहे हैं तो उसका टू थर्ड उसका ही तो हुआ ना। तो टू थर्ड के लिए तो सात अड़तीस मिले, तो वन यानी कि पूरी Pension के लिए कितना मिलेगा, मैं थ्री बाई टू कर लूँगी, ठीक है। तो ये मेरा बना, ये मेरा बना है ग्यारह लाख सात हज़ार, समझ में आया? ग्यारह लाख सात हज़ार, ठीक है। तो अब एक बार वापस मैं यहाँ आ रही हूँ कि अगर आप ग्रेचुटी ले रहे हो तो आप टोटल कम्यूटेड वैल्यू का वन थर्ड एग्जाम्प्ट हो जाएगा। टोटल कम्यूटेड वैल्यू तो मेरी बेटा ग्यारह लाख सात हज़ार है, इसको मत देख देना, बहुत सारे बच्चे ये गलती कर जाते हैं। वो क्या करेंगे, सात लाख अड़तीस हज़ार का वन थर्ड कर लेंगे। नो, नेवर। आपने क्या करना है, पूरी Pension को कम्यूट करके एक बार देखो रेट क्या आ रहा है, ये आ गया, इसका वन थर्ड करो, इसका वन थर्ड कर रहे हैं तो आ गया है मेरा, एक मिनट यहाँ लिखा होगा, हाँ, three lakh sixty nine thousand. यहाँ तक बात क्लियर हो गई, three lakh sixty nine thousand, ठीक है। अगर ये ग्रेचुटी ले रहा है तो ग्रेचुटी ले रहा है तो पूरी कम्यूटेड Pension का वन थर्ड करो तो वो आ जाएगा मेरा three lakh sixty nine thousand. अब वो कहता है एग्जाम्पशन, एग्जाम्पशन बताओ कितनी है, एग्जाम्पशन बता देती हूँ कितनी है, मिला कितना है, seven thirty eight, seven thirty eight मिला है, मिला है ना सेवन थर्टी एट, और एग्जाम्प्टेड कितना हुआ थ्री सिक्सटी नाइन, तो लेस करके देख लो कितना बनेगा। सेवन थर्टी एट में से थ्री सिक्सटी नाइन लेस करेंगे तो ये मेरा जो बन जाएगा वो माइनस करके अभी आपको बता देते हैं, यहाँ माइनस करके उसने दिखा नहीं रखा, कोई बात नहीं, उसने मुझे एग्जाम्प्टेड अमाउंट ही बताया, उसने पूछा ये एग्जाम्प्टेड अमाउंट है, एग्जाम्प्टेड अमाउंट तो मेरा हो गया है थ्री लाख सिक्सटी नाइन, और अगर पूछे टैक्सेबल अमाउंट कितना है तो मिला कितना सेवन थर्टी एट, एग्जाम्प्टेड कितना थ्री सिक्सटी नाइन, तो सेवन थर्टी एट में से थ्री सिक्सटी नाइन माइनस करके ये बनेगा four six nine, four six nine आपका एग्जाम्प्ट टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है, राइट। समझ में आई मेरी बात? फिर से बता रही हूँ, अगर आप नॉन गवर्नमेंट हैं तो में हैं तो आपको देखना है आपको ग्रेचुटी मिल रही है नहीं मिल रही। जैसे ही पता लगे ग्रेचुटी भी मिल रही है, आपने Pension को टोटल वैल्यू पे कम्यूट कर देना है, और वैल्यू पे कम्यूट करने के बाद उसका वन थर्ड जो होगा वही एग्जेम्प्ट होगा। और यहाँ पे सिर्फ इतना फ़र्क है कि अगर ग्रेचुटी नहीं मिल रही है तो जितनी Pension आपने टोटल निकाली ग्यारह लाख सात हज़ार, इसका वन हाफ एग्जेम्प्ट होगा। ग्यारह लाख सात हज़ार का वन हाफ बच्चों बनता है पाँच लाख तिरपन हज़ार पाँच सौ। आप करके देख सकते हैं, एक सेकेंड, हाँ पाँच लाख तिरपन हज़ार पाँच सौ ही बना है, तो ये एग्जाम्प्टेड हो गया मेरे सेकंड केस में। तो इन दोनों का आंसर समझ में आ गया। हमसे पूछा क्या जा रहा है कि कंप्यूट करके बताइए कि कंप्यूट करके बताइए कि एग्जेम्प्टेड अमाउंट कितना है अगर ग्रेचुटी ले रहा है। ग्रेचुटी ले रहा है तो मैंने बता दिया three lakh sixty nine thousand exempted है, और अगर वो ग्रेचुटी नहीं ले रहा है तो कितना एग्जेम्प्टेड है, पाँच लाख तिरपन हज़ार पाँच सौ। फिर फिर से एक बार वापस उसी बात पे आ रही हूँ, प्लीज़ आप ध्यान रखिएगा, आपने सात लाख अड़तीस हज़ार का वन थर्ड नहीं करना है, आपने ग्यारह लाख सात हज़ार का वन थर्ड करना है, राइट, ठीक है जी। तो ये था हमारा Pension वाला टॉपिक, इसको आप अच्छे से करो और एक आध जो भी और क्वेश्चन एक्स्ट्रा हो वो आप करके देखिए, प्रॉब्लम है तो मेरे से डिस्कस कीजिए। Okay, bye bye and take care.